उसुदी खबर पड़े, एमना माटे विकलांगता धारो बेजार सोल चे, तो ये सोल नी जे जोगवाईयों चे, जे माँ समान हक आपियों चे, समान सहभागी तानो जे एमना माटे नू जे जोगवाई चे, तो ए रिते, तो समाज माँ पन लोको एने मदद रूप थवाननी साथे साथे एने एक राइट बेस जोओ है, तो एक समाज नो द्रश्टी कोन बदला है, ये माटे पन आपने सतत प्रहत नसी रही है, अने ये नू वधम वधू प्रचार कही रिते थाई सके, तक ला तरी कि आपनू जिल्लानू सिख्षकोंनू कोई ग्रूप चे, वाट्स चली चर्चा थाई, कि आस बालक नता आटला आपना गामना आव करने, पर हाल एनी खरेक्टिव सर्जरी करावी, अथवा एने कुत्रीम अंग एटले के जेने आपने कहिये चे, कि चोकस प्रकारना एप्लाइंसीस, अथवा अन्य साधन सहाय आपी छे, एना प्रिणा में बालक आवतो थो है, तो मने लागे छे ए खास करीने अगत्री उप्ताई चे, पॉलिसी सिस्टम जे में तमने वाद करी के राइट टु एजुकेशन एक्ट चे, विकलांक ता धारो बेजार सोल चे, तो उगणी सो पंचानू जे विकलांक ता धारो अतो, तो एनी अंदर जे मरियादाओ हती, एक खुब दूर करवाम आवी छे, त्यार बात तमे जो के पहला त्रॉंट टका रिजर्वेशन आतू, नोकरी ने आब दामा, हवे ए वधारी ने चार टका करवाम आवी छे, अने प्रवेस एटले के सिक्षन माटे कूल पांच टका छे, एनी जोगव प्रवेस आपड़ाओं हो है छे, तो आपना जिल्ला माँ जो आवा बाळको होए, तो आप एने खानगी शाड़ा माँ पन आप प्रवेस आपी शको छो, अने यह मनूं सिक्षन पन थाई शके छे, तो आरीते मुने लागे छे, के, बुलालो नाप सार, तो मुने लागे छ आप खुबज शारीते आ दिशामा आगल वदी शको चो यहां केटला फोटोग्राप्स चे ए आप आपनी वेबसाइड स्क्रीन उपर जोई शको चो जे मा प्रवुतियों मा सहभागीता बतावी चे वालियों नी जे तालिम थाए चे एमा सहभागीता बतावी चे एना माटे आपना जिल्लामा आवी शाला वदू करवा मांगो तो अपना आप करी शको चो आप ची आपनी पासे यहां हुँ समविशी शाला नी जे वाद चे एने उनक करू छू अने आपनी वच्चे एमार बालको संदर बे अमदावाद सेर्नी अंदर सामाजिक न्याय अने अधिकारिता विबाग अंतरकज जे कंपोजित रिजिन्स सेंटर ओडव मां चाले छे तो एना तजग्न स्री साहिब उपस्तिच छे तो साहिब ने विननती करू छू के तेवो आपनने एमना संस्थानी जे कामगिरी छे अने विकलांगो ना जे काईदा हो अने एमनी नीती विशे एक बाबत हो छे तो एना विशे आपनने अजित कुमार सिंग साहिब छे ये अने स्री राजेंद्र भाई उपस्ती चे तो बन्ने ने विननती करूँ छू के साहिब आप अमने अने अमारा बी आर पी आर्टी अने जिल्ला ना जे आईडी मित्रों छे अने आनवाई विशेश कोई नभिन बाब बतों छे के जेनी अंदर माग दर्शन आप छो नमस्ते हमारे जितने भी सुनने वाले हैं अभ्यावगन, रिसोर्स टीचर्स, बच्चे जितने भी आसावी को हमारा नमस्कार और यह जो कारिकरम जो ऐसे से कर रही है गुजरा सरकार कर रही है यह काफी इन्फॉर्मेटिव है और इससे क्या है कि भहुत हम दूर तक गाउं गाउं तक इसको लेकर हम जा रहे हैं सबसे पहले जैसा भी सर ने बताया हम सुरू करते हैं कि हमारा जो सेंटर है छेत्रिय विकलांग पुनरवास केंद्र वो क्यों सा कारे करती है और इससे आप कैसे लावानवित हो सकते हैं पूरे गुचरात के जितने भी हमारे अभ्या जांच करानी है या किसी को मनवज्ञानिक जांच करानी है लर्निंग डिसावले वाले जो बच्चे हैं उनके बारे में अगर विसेश जांच करानी है किनो किस तरह की प्रोप्लम है जो भी जांच है जहां की डाइगनोसिस जिसको हम बोल सकते हैं डाइगनोसिस के लिए आ जहां कि हम पहुत ही बिसेस्ट और बिसेस्ट जो हमारे जो बिसेस सिक्षा में और क्लिकल साइकलोजी में और फीज्यो तरेपी में और सारा जो एक मल्टीडिस्प्रेशी टीम होती हैं, वहां से उनको हम सर्विसेस देते हैं. तो जितने भी गुजरात के अलग-अलग सुदूर इलाके से, अगर किसी भी बच्चे में डाइगनोसिस की समस्या है, जहां लग रहा है कि क्या इसका डाइगनोसिस होगा, वो बच्चा आउटीजम होगा, कि वो बच्चा सेवरल पालसी होगा, कि वो मन्द बुद्धी है, क अगर हमारे पास बच्चे आएंगे, तो IQ assessment के सासत एक profile analysis होता है, प्रोफाइल अलसीस से हमारा कहने का मतलब है, अगर किसी बच्चे की बुद्धी है, तो बुद्धी भी यह क्या होता है, कि कई सारे जो उसके जो जो चीज़े ग्यान होती है, अलग-अलग एरिया में, ज academic achievement के तो सब को मिला कर एक global capacity होता है, तो उनको हम profile analysis करते हैं, किस चीज में बच्चा अच्छा है, किस चीज में बच्चा ज्यादा अच्छा परफॉर्म करा है, और किस जो बुद्धी की परिस्टिक्षन है, उसकी सेरिया में उनका कम है, यह हम एक profile analysis करके हम उनका देंगे जिससे कि उनका सिक्षन, खास तौर पर प्रसिक्षन जो है, अगर हमारा मंदबुद्धी बालक भी है, तो उनका काफी अच्छा होगा, तो यह चीजे हैं, इसके अलावा हमारे संस्थान में भारत सरकार के कितने कई सारी योजनाएं हैं, जैसे कि ADP की में जहां कि इनको म प्रवाइड करते हैं, उसके लिए आ सकते हमारे पास उनमें मुक्त और पर उनको जो डॉकुमेंट चाहिए, उसमें हमारा उनका बिकलंगता परमान पतर चाहिए, आवक का दाखिला चाहिए, उसके अलावा अगर किस जाती से हैं, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, अधार काट चाहिए, दो फोटोग्राफ्स चाहिए उनका पासपोर्ट साइज, यह लेकर अगर हमारे पास अगर आते हैं, तो उनको फिरी में जो भी उनको जुरुत के चीजें हैं, उनको मिल सकती है, और हम देते हैं, जैसे कि उनको वीलचेर है, ट्राइ साइकील है, अगर करते हैं, कि उनको कुछ दिनों में, हम उनको जहां से मिलती है, खरीद के उनको हम दें, हमारे संस्थान में, जो भी सिस्टम है, उसके हिसाब से, तरीके के हिसाब से, लेकिन हम किसी भी बिकलांगों को किसी भी एट्स और अप्लाइंस के लिए, हम कभी मना नहीं करते हैं, कुछ देर हो सकती है, आप आए किसी को भी भेजिए, खास कर हमारे रिसोर्स टीचर हैं, जो आईडी कोडिनेटर्स हैं, और अब हावाय के सबसे निवेदन है कि इसका फैदा ले, और विकलंगों के शरजे से कभी क्या हो तक छोटी से चीज होती है, अगर ब्लाइंड बच् सकता है, ऐसे कौन-कौन से संस्थान है, जहां से आप मंगा सकते हैं, यह जनकारी आप हम से ले सकते हैं, यह इन्फरमेशन सेंटर के तोर पे, इसके अलाबा, बारसरगार के एक और ही महत्पूर्ण योजना है, जिसमें की हम स्कॉलर्शिप प्रवाइड करती है, जो पोस स्कीम्स हमारे पास हैं, और भी कई सारे उजनाएं हैं, जहां की आप ले सकते हैं, दुसरा एक महत्पूर्ण है, कोकुलियर इंपलान्ट ही उजना है, कोखलियर इंपलांट में क्या है, कि जो छोटे बच्चे होते हैं, जिनले जिनको सुनाई नहीं देता है, तो ऐसे कु आए करीब 8-10 लाग खर चाते गरा प्राइवेट में कराते हैं, तो सरकार ऐसे के लिए भी फ्री में इनको कुले इंप्लांट की सरजरी कराती है, लेकिन आम तोर पे छोटे बच्चों पे ही होता है, 6-8 साल तक के हैं, और इसमें काफी इसमें प्रोसीजर रेपले को जांच करके देखा जाता है, उसके लिए पैनल होस्पीटल भी है, अमदाबाद में है, सूरत में है, ब्रौदा में है, आप वहां से लेकिन हम से आप कर सकते हैं, और इस तरह की सेम स्टेट गवर्मेंट गुजरा सरकार भी चलाती है, तो आप वहां से भी कर सकते हैं, और हमारे पास भी आ सकते हैं, जैसे भी आपको सोर्यत लगती है, ये तो हमारे मुक्विंदु, हमारे जो संस्थान है, ये सारे कारे कर रहे हैं, इसके लावा किसी भी चीज़ पर प्रामर्स, जैसे कि भोकेशनल प्रामर्स, जो एडल्ट बच्चे हैं, जो खासकर जो बड़े हो ग तो हम भोकेशनल प्रोफाइल बना के दे सकते हैं, उनके लिए कौन सा टेस्ट है, वो उनको हम करके दे सकते हैं, एक इसमें एक और हम टेस्ट करते हैं, इसको बोलते हैं, एक इसको बोलते हैं, एक कौन सा दिव्यांग, जो एडल्ट है, दिव्यांग जो व्यस्क है, वो क कौन सा काम करने में सक्षम होता है, यह अप्रिटिव टेस्ट हम आम बालक के लिए भी करते हैं, लेकिन हमारे संस्थान में अगर कोई दिव्यांग गाते हैं, तो हमको एक टेस्ट करके उनको देंगे, कि इनके लिए कौन सा योग उनके लिए काम होगा, जिस्ते की होगा, सा हमारे सेंटर की जो भी कारविधी है आप आके कभी भी आप आके मिल सकते हैं हमारा जो ओफिस का जो समय है सुबह नौ से लेकर सारे पांच बजे तक और हमारा जो कारद दिवस जो है सोम बार्सले के सुक्र वार तक ही है सनी वार और रवी वार यहां चुटियां होती है रज से हम बात करना चाह रहे हैं, वो है समावेसित सिख्षा, इससे पहले भी आपको बार-बार हम बोलते हैं, कई सारे जहां भी आप रहेंगे, कि हमारा जो पूरे देश में, जो दिव्यांगों के लिए सरकार पूरी कोसिस करें, कि इनको समावेसित, इनको इंक्लूसिव आता है कि क्या ये समावेसि सही है, क्या होना चाहिए, बताईये क्या होना चाहिए, इस तरह की चीज़े हैं, उनको लगता है काई बार की नहीं-नWow, ये सब चीजे जो है सरकार ने बोल तो दिया है, लेकिन ऐसा उतना सुचारो रूप से चल नहीं रहा है, इससे बेटर त system था जिसमें चलाया जा रहा था अभी भी कईज़ेगा तब इसे सिख्षा को अगर आप देखते हैं तो आप को लगता है बच्चे की जो सीखने का दर है जो बच्चा सीख रहे हैं वो इसे शिख्षा में ज ज़ादा सीख कि इनको नॉर्मल स्कूल में इनको जोरिए, नॉर्मल स्कूल में इनको लेकर रखिए, इनके लिए सारा काम कीजिए, लेकिन जिन में जितनी इनकी छमता है, उसके हिसाब से अपना कर नहीं पा रहा है, और इनके साथ उतना अच्छा नहीं हो रहा जितना कि विशेश सिक्ष जो सिक्षन जो जहां पर दी जाती है विशेस विद्याला में इनका हो सकता है और कई बार अविवावक भी पैरेंट्स भी और आज़े हम टीचर भी उनको कई बार हम बोलते हैं कि नहीं अब इसे सिक्षा में आगर आप जाते हैं तो उनका ज्यादा अच्छा होगा इस तरह कि आप जो कारिक कर रहे हैं उसके मन में अगर उसके लिए घर आपके मन में विस्वास नहीं होगा तो उसकी सफलता पे हमेशा एक संसर रहेगा क्योंकि जो समावेसे सिक्षा को अगर implement करने के लिए जो ground level पे आने की जो दरातर level पे जो काम कर रहे हैं वो हमारे resource teacher हैं हमार यही सामावे से सिक्षा को inclusive जो इसको आगे लेकर सही में एक inclusive environment, एक inclusive बातावरन create कर सकते हैं और बना सकते हैं तो जो मैंने सवाल उठाया था उसका मैं जवाब देना चाहता हूं इसके लिए आपको बीच में एक दो मैं वीडियो भी दिखाऊंगा मैं लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि inclusive education आखिर concept आया कैसे, हुआ क्या, कैसे हुआ एक सच है जो आपको मैं बताने जा रहा हूं मैं, आप सभी जानते होंगे कि world war 2 यानि कि दीतुये 20 यूद के बाद अमिर्का बिजई हुआ कभी भी अगर जितने 20 सवस्तरी अगर का यूद होता है तो उसमें क्या होता है कि विकलांगों की संख्या चानक बढ़ जाती है तो उसमें क्या हुआ कि जो अमिर्का एक बहुत बिसाल देश है और आर्थिक इस्तिति, आर्थिक तोर पे भी काफी संपन है दूतिये 20 सुट के बाद वहाँ पर क्या हुआ कि उध जित चुका था तो वहाँ पर जो जन्मानस थे जो लोक थे जो कि उध में जो विकलांगं हुए थे उनके प्रति काफी उनका सम्मान था उनको लग रहा था कि हमें इनके लिए कुछ अलग से करना है इनके लिए कुछ बिसेश करना है, तो सरकार भी और जन समर्थन से वहां के जन मानस को मिला कि उन्होंने सोचा कि अगर इनके लिए उनको एक बहुती बिसेश स्पेसलाइज सुभधाय अगर दी जाए तो इनका जादा भला होगा, तो इसके लिए क्या किया, दुतिय विसु सारा दूर बनता है, क्यों जगह वहीं पे होते हैं, उसमें भी क्या होगा, जो सहर से दूर, कोई 5 किलमेटर, कोई 10 किलमेटर, कोई 20 किलमेटर दूर जाके बरे-बरे संस्थाएं बनी, अभी भी जाके अगर आप गूगल पे सर्च मारेंगा, तो संस्थाएं कि आपको फो पूरे बिश्क में एक ऐसा मحول बना, कि अगर हम विकलागों के लिए दिव्यागों के लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं, तो उनके लिए इस तरह के बरे-बरें स्यूरशन बनाके ही हम कर सकते हैं, और उनको एक हम बहुत specialized services देखर हम कर सकते हैं वहाँ पे कुछ सालों तेके services दी गई कई सा research भी आई शुरू-शुरू में जो कि उनको लगा कि नहीं से विकलांगों में कई सारे इसमें जो भी उनका जो समस्या था उसको हम ठीक भी कर रहे हैं लेकिन 20-30 सालों के बाद यह पाया गया और ऐसा उसमें देखने को मिला कि चलो ठीक है जो भी कलांगता होती है उसमें क्या हमारा होता है कि उसमें कुछ ऐसा disease नहीं है कि जिसको कि हम कुछ services देकर ठीक कर सकते कि वहाँ पिन में सुधार की जो गुणजाईस होती है एक समय के बाद वो करीब-करीब खतम हो जाती है कुछ-कुछ दिव्यांगों में सुधार की कोई जो medically तोर पे जो हम बोल सका चिकिसिये तोर पिन में सुधार की को गुणजाईस नहीं बच पाती है जब ऐसा ही होता है तब हम उनके पनरवास के लिए बात करते हैं तो उनको देखा गया कि किसीये जहां तक थी जहां भी था तो उनमें maximum हो गया लेकिन उनका पनरवास की बात नहीं हो पा रही थी चुकि ऐसे institutions बनाते जा रही थी सरकार और उसमें नेने बिकलांग आ रहे थे, दिव्यांग उसमें आ रहे थे, ऐसा इस्थिती बनी एक बार, कि जो धीरे-धीरे जब उनको लगा कि इस तरह करके तो क्या हो रहा है, कि उनको पी धीरे-धीरे समाज उनसे कटता गया, ऐसे जो बरे-बर इंस्यूसंस में जो दिव् रिस्पेक्ट था, जब दिव्यांग उनको सारी चीज़े हमने प्रवाइट कर दी है, तो उससे उनको काफी भला हो रहा है, लेकिन क्या हुआ कि उनको इमोशनल तोर पे, मानसिक तोर पे, समाज से कट गया, उनका क्या हुआ कि उनको जो कई सारे और ची जोरूरते थी, ज कैसे, एक दिव्यांगों के लिए क्या होता है, क्या उनको समाज मरी कोगनिशन कितना, उनको सम्मान कितना दिया जा रहा है, क्या उनकी बैवाहिक बिवाह की जोक बात होती है, उनकी इस्तितिक अगर जब भी कोई साधी करेगा, जिनमें एक बहुत ही इसेंसियल एक हमारी जरत होती किसी भी human being की इसको बोलते हैं sexual need